नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। गाइस UP scholarship 2020-21 से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना सामने निकल कर आई है। क्या सच में इस बार जो कई छात्रों के मन में सवाल है, कई छात्र बार बार कमेंट कर कर ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या सर सच में इस बार जो फीस वापसी है वो नहीं होगी, तो इसके लेकर मैं एक कंप्लीट आपको डिटेल वे में जानकारी दूंगा कि आपका जो फीस वापसी है वो होगी या नहीं होगी, होगी तो कब होगी, आखिर किस डेट से आपकी जो फीस वापसी होगी वो होने वाली है। साथ ही जनरल ओबीसी के जो भी छात्र हैं उनका फॉर्म जो है वो DWO से अभी तक वेरीफाई क्यों नहीं हुआ है और जो फॉर्म है वो कब तक वेरीफाई हो जाएगा, साथ ही जो सस्पेक्ट वाला प्रॉब्लम है वो कब तक हटेगा, सारी चीज़ों को वीडियो में एकदम कंप्लीट वे में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में यार अंत तक बने रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को हिट, इससे क्या होगा नेक्स्ट टाइम मैं कोई भी UP scholarship related video upload करूंगा आपको नोटिफिकेशन थ्रू पता चल जाएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ से आप साफ साफ देख सकते हैं, मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ कि समाज कल्याण विभाग की तरफ से जो नोटिस जारी हुआ है उसमें क्या कुछ बताया गया है UP scholarship के DWO से वेरिफिकेशन को लेकर। तो गाइस मैं बता दूं कि आपका जो फॉर्म है वो हर तलक किसी भी किसी तरीके से आपका फॉर्म जो है या तो वेरीफाइड होगा या फिर रिजेक्ट होगा, मतलब वो जो आपका स्टेटस है वहाँ पे ब्लैंक नहीं रहने वाला है, कोई ना कोई कारण देके या फिर रिजेक्ट कर दिया जाएगा या फिर उस चीज़ को वेरीफाई कर दिया जाएगा। देखिए गाइज आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो फॉर्म का वेरिफिकेशन का आखिरी डेट है वो 10 मार्च 2021 तक है। और साथ ही यहाँ से एक चीज़ आप और देख सकते हैं कि जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लाख डाटा के आधार पर कोषागार के ई पेमेंट के तहत PFMS के छात्र छात्राओं के बचत बैंक खातों में सीधे धनराशि अंतरित किए जाना। तो जनरल ओबीसी और एससी के जो भी छात्र अभी परेशान हैं कि क्या सच में इस बार फीस वापसी नहीं होगी, तो गाइज़ मैं आपको बता दूं कि 25 मार्च के बाद से कंप्लीट वे में scholarship और फीस वापसी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो स्टार्ट हो जाएगा। अभी घबराने की ज़रूरत नहीं है। कई सारे छात्र इस चीज़ को मैसेज करके हमें बताया है कि उनका जो सेकंड इंस्टॉलमेंट है वो आने लगा है। तो देखिए गाइस घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। धीरे धीरे जिन भी छात्रों का UP scholarship का scholarship की बात करें या फिर फीस रिम्बर्समेंट की, वो ज़रूर होगा। और मेरी तरफ से बस यही आप सभी को वेल विशेष हैं कि आपका जो scholarship है, जो आपका छात्र फीस वापसी है वो पूरी हो, जिससे क्या हो कि आपको अपने अगले साल के फीस पे करने में बेहद आसानी हो, साथ ही आपका जो शिक्षा हो, जो एजुकेशन है वो ईज़िली हो सके। तो गाइज़ चलिए आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि क्या कुछ अपडेट है और कैसे आपको PFMS पे अपना स्टेटस चेक कर लेना है। तो चलिए गाइज़ एक बार फिर से मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। तो यहाँ से सबसे पहले आप अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे, वहाँ से सरकारी जॉब फाइंड कर जैसे सर्च मारेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि UP scholarship status 2020-21 पे आप क्लिक करके सिंपली अंदर घुस जाएंगे और फिर स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ से सिंपली नीचे आकर देख सकते हैं कि check you scholarship status Bank account number PFMS। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे सिंपली आपको जो ब्लू वाला है उस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप साफ साफ देख सकते हैं कि कुछ जो ज़रूरी चीज़ है जैसे बैंक अकाउंट नंबर, बैंक का नाम, यहाँ से आप देख सकते हैं कि पहले वाले रो में क्या पूछ रहा है आपसे, बैंक का नाम। बैंक का नाम आपका जो भी है उस चीज़ को यहाँ पे फिलअप कर देंगे। उसके बाद बाद में जो भी आपका अकाउंट नंबर है उस चीज़ को दो बार यहाँ से इंटर करके साथ ही जो वर्ड वेरिफिकेशन है कोड उस चीज़ को फिल करके जैसे ही आप सबमिट करेंगे या फिर सर्च के लिए प्रेस करेंगे तो गाइज़ अगर आपका UP scholarship status अगर मतलब सब कुछ वेरीफाइड हुआ रहेगा तो आपका जो फीस वापसी है वो ज़रूर होगा और साथ ही आपका scholarship अगर आया होगा तो यहाँ पे शो होगा, अदरवाइज नो रिकॉर्ड फाउंड का ऑप्शन शो आउट करेगा। तो गाइज़ यार जिन छात्रों का भी DWO से वेरीफाई नहीं हुआ उनसे मैं यही कहूँगा कि वो जैसे भी वो अपने कॉलेज में जाकर बात करें या फिर आ, समाज कल्याण विभाग के ऑफिस में जाकर बात करें, जैसे भी वो अपने फॉर्म को वेरीफाई करवाने का फ़ौरन से फ़ौरन एक प्रयास की करें। तो गाइज़ यार उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, इसमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और ढेर सारे वीडियोज़ बनाने के लिए। और साथ ही अभी तक भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। यार आपके लिए मैं इतनी सारी मेहनत करता हूँ, आपको सिर्फ सब्सक्राइब करके लाइक करना है और जो भी आपके प्रॉब्लम्स हैं आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं सारे कमेंट्स के जवाब दे रहा हूं। तो गाइस जय हिंद, वंदे मातरम।